नमस्कार मैं संजीव कुमार आज विवेकानंद के विचारों को प्रस्टुत करने का प्रियास कर रहा हूँ राजयोग विवेकानंद मोक्ष मार्क के रूप में एक राजयोग का उलेख किया है राजयोग में अमर्ता की प्राप्ति के लिए मन तथा सरीर के पूर्ण नियंतर्ण एवं अनुशाशन की बात की जाती है राध्योग इस विश्वास पर आध्रित है कि बंधन का मूल कारण यही है कि मन तथा सरीर में नहित सामान प्रवित्यां हमें विचलित करती रहती है इससे सक्ति का अपव्याय हो जाता है जिसके फॉल्स रूप आत्मा भी सिथिल हो जाती है सक्ति के इस अपव्याय को रोकना अनिवार है क्योंकि सक्ति के संचे रहने पर ही इसे इश्वर की ओर प्रेरित किया जा सकता है इसी कारण इस योग में मन तता सरीप नियंत्रण अनिवारे हो जाता है किन्तु लोगों की मानेता है कि मन तता सरीप इतने चंचल हैं कि उन्हें नियंतित करने के लिए बड़े ही ससक्त अनुसासन की आवशक्ता है इसी कारण राजयोग में बड़े ही कठोर अनुसासन की व्यवस्ता है इस कठोरता के कारण कुछ लोगों में इसका विक्रित रूप भी उभर पड़ता है किन्तु राजयोग का जो विधिवत था समुचित रूप में है उसमें अन्तिम अवस्ता ध्यान की ही है यहाँ ध्यान का अर्थ है कि मन तथा सरीर की क्रियाओं में सक्ति के अप्याय को रोक उस संपुन सक्ति को चरम लक्ष प्राप्ति योर क्रेंदित कर दिया जा विवेकानन का कहना है कि यह राजयोग शरीर तथा मन से दुर्वल व्यक्तियों के लिए नहीं है क्योंकि इसमें सारीरीक और मानसिक बल तथा ससक्तता की आउशक्ता पड़ती है इस प्रकार के कठोर अनुशासन एवं अभ्याद से योगी में कुछ विलक्षण शक्तियां उत्पन होती हैं तथा वह ध्यान के अंदित करने की समर्षता प्राप्त कर लेता है इसी विदी से उसे इश्वर में लीन होने के लक्ष की प्राप्ति होती है मार्ग चाहे जो हो सुभावा नुसार मार्ग चैन कर उस मार्ग पर आरुण होने के लिए पून निष्ठा से समपून सक्ति लगा देनी है यह निष्ठा युग का अनिवारे उपादान है सारभोम धर्म का सरूप योम आदर्स यह एतियासिक तथे के विश्व में बिन्न धर्मों का अविर्भाव हुआ यह भी इतियासिद्य की प्राय सभी काल में इन धर्मों में आपसी संकर्ष होते रहे हैं यह भी सही है कि हर धर्म किसी न किसी रूप में धार्मिक संस्थाओं एवं संप्रदायों में बजता गया है। फलता हर धर्म अपने सिध्धानतों तथा अपने संप्रदायों को स्रिष्टम संस्था रहा है। यह भी एक महत्पूर्ण तत्थ है कि विविन्य धर्मों के आपती संगर्स किसी धर्म को समाप्त नहीं कर पाए, बल्कि संगर्सों के फल्सुरूप उनकी सक्ति तथा जीवित रहने के उनकी चम्ता बढ़ती ही रही है। विवेकानन कहते हैं कि एक दिष्टी से संगर्स वैचारिक मतभेद एबम विवाद आदितो प्रकृत के अनिवारे शोपान हैं। तो वस्तुता सोचने को कुछ रह नहीं जाता। अतह धर्मों की विविन्यता तथा उनका आपसी मतभेद एबम विवाद धर्मों के जीवन के लिए अनिवारे हैं। किन्तु यदि हमारा धार्मिक विचार ही सत्य है तो सभी धार्मिक विचार किस प्रकार एक साथ सत्य हो सकते हैं। विवेक अनंद के रुसार सारभौम धर्म की सारभौमता मूलता दो अनिवारे लक्षणों पर आद्रित होती है। पहला धर्म सारभौम तभी हो सकता है जब इसके इसका द्वार सबों के लिए खुला रहे। धर्म को यह बात देखनी है कि नवजात सिसु अबोध तथा निर्दोस है। वह किसी धर्म के साथ पैदा नहीं होता। यह तो बाद में उसकी अभिरुची एवं मनुवृत्ति पर निर्भर करता है कि वह किस धर्म को स्विकार कर ले। दूसरा धर्मों के सारभम होने की दूसरी सर्थ यह है कि ऐसे सारभम धर्म में यह सकती होनी चाहिए कि वह विभिन संस्थाओं को संतुष्ट एवं त्रिप्त करतके। प्रश्ट है कि क्या इन दो कठिन सर्थों का पालन संभाव है। इस पर वेकानन द्वारा दिया गया उत्तर विलक्षन है। वेस्पस्ट कहते हैं कि ऐसे सारभोम धर्म की संभावना पर संसय करना अकारण है। क्योंकि ऐसा सारभोम धर्म वस्तुता है। उनका कहना है कि हम धर्म सम्मंदी विवादों में तथा अपने धर्म की स्रिष्टा को सिद्ध करने में इतने खोय हुए हैं कि सारभोम धर्म की उपस्थिती से भी अनभिग्य बने हुए हैं। यदि हम थोड़ा विचार पुर्वक ध्यान दे तो देखेंगे कि विश्व के विभिन धर्मों में कोई मोलिक विरूद नहीं हैं। बलकि हर धर्म में हर दूसरे धर्म के विचारों की पुष्टी ही होती है। धर्म का जो केंद्र है अर्थात सत्य है वह इतना व्यापक है कि एक साथ उसके सभी पक्षों पर विचार भी नहीं किया जा सकता। हर धर्म उसी सत्य के किसी पक्ष या पहलू पर ध्यान देता है, तथा भावातीरेक में समझ बैठता है कि सत्य में बस वही एक पक्ष है, धार्मिक विवयाद का मूल्य कारण यही है। वस्तुता हर धर्म में उस सत्य के किसी पक्षपर प्रकास दे उस विचार को विक्षित करने का कार्य होता है। इस दिश्टी से हर धर्म एक दूसरे का पूरक है सहयोगी है। विरोधी नहीं, विरोध तो तब होता है जब हम अपनी आंसिक दिश्टी को पूर्ण दिश्टी समझ लेते हैं। हम एक हई सत्य को अपने ढंग से देखते हैं उस पर अपना रंग चलाते हैं इसी दिष्टी भेट से उस सत्य के विभिन्य भिन्य चित्रु भरते हैं वस्तु वस्तुता हर धर्म में निरुपी सत्य एक ही है विवेकरन के कहना है कि जिस प्रकार विश्व बंधुत वास्त विकता है उसी प्रकार सारभौम धर्म भी वास्त विकता है उनका यह भी कहना है कि वस्तुता हर धर्म सारभौम धर्म है हम अपनी सुविधा तथा बाह उद्यश्यों की पूर्ती के लिए उस धर्म की सारभौमता की उपेक्छा कर उसे सामप्रदाईक बना देते हैं सारभौम धर्म को मानने का अर्थ अलग से किसी धर्म को मानने की आवशकता नहीं है हम चाहे जिस धर्म को अपनाएं उसमें डूबें उसकी विसिश्टता के अनुरूप चलें हम सारभौम धर्म को मानने लगेंगे इसके लिए कुछ बातों पर ध्यान देना आवश्यक है पहला धर्म के बाहर रूप पर आवश्यक्ता से अधिक ध्यान न दे दूसरा हम अपने धर्म का पालन खुले हे देर से करें अर्थात मेरी लिए तु यही मार्ग है किन्तु अन्य मार्ग भी संभव है विविकानन्द स्पर्ष्ट कहते हैं कि सारभौम धर्म का मूल मन्त है स्वीक्रिदी को लेकनी है कि सही सुरता में सहन करने का भाव है अता विविकानन्द कहते हैं कि यदि एक धर्म दूसरे को केवल सहन करता है तो उसमें सारभौम ताक जिष्टी नहीं जग सकती हमें किसी भी धर्म गर्ण से सिक्षा लेने में हिचक नहीं होनी चाहिए सभी धर्मों में विद्यमान समान बिंदू है इस्वर उनका कहना है कि जहां विभिन्यताएं रहती हैं वहां एकता भी रहती है सभी इस्त्री पुरुष एक दूसरे से भिन्य है जिसी प्रकार सभी धर्म एक दूसरे से भिन्य है में किन्तुवे धर्म तो हैं ही सभी व्यक्ति एक ही मिनवित्ति सुभाव के नहीं है अतह सार्भौम धर्म में दर्शन भावना कर्म रहस्य वाधिता सभी के लिए इस्थान होना चाहिए धन्यवाद नमस्कार